पिछले किस में आपने देखा कि हसन और उन्ने वाला घोड़ा बहुत अच्छे दोस बन गए थे हर हफ़ते की रात हसन उन्ने वाले घोड़े पर बैट कर पूरे जंगल की सेर करता था एक रात हसन ने घोड़े से पूछा तुम्हारा नाम क्या है घोड़े ने जवाब दिया मेरा नाम सीरियस है सबसे चमख़दार सितारे को कहते हैं अगले हफ़ते जब हसन दरीया के किनारे सीरियस का इंतिजार कर रहा था सीरियस नहीं आया हसन इंतिजार करता रहा यहां तक कि वो सो गया सुभा जब इसके दादा ने इसे जगाया और पूछा कि वो यहां क्या कर रहा है हसन ने कुछ नहीं कहा हसन बहुत उदास हो गया वो रात को अच्छी तरह नहीं सो सकता था उसको रात को अच्छी तरह नीन भी नहीं आ रही थी इसे सीरियस की बहुत याद आती थी एक दिन जब हसन सो रहा था इसमें अपने खुआप में सीरियस को देखा सीरियस ने बताया कि एक चुड़ेल ने चादू करके इसे घार में कैद कर दिया है सीरियस ने हसन से मदद की बरखास की ताके वो इसे कैज से अजाद करा सके सीरियस ने बताया कि गार जंगल के अंदर एक पहार के करीब है जब हसन सुब को उठा तो बहुत परिशान था हसन ने अपने दादा से पोछा कि वो चुडैल के जादू को कैसे तोर सकते हैं इसके दादा ने कहा अगर वो चुडैल को चला दें तो जादू तूट जाएगा हसन ने जंगल में जाने के लिए सब कुछ तयार कर लिया इसने एक रसी, एक चाको और एक लाइटर लिया अगली सुबा जैसे ही सूरज निकला हसन जंगल में गार को तलाश करने निकला शाम तक हसन ने गार तलाश कर लिया जब हसन गार में दाखिल हुआ इसने देखा कि चुडैल ने सीरियस को कैद किया हुआ है और जादू कर रही है हसन ने चुडैल को पुकारा चुडैल ने हसन के पीछा शुरू कर दिया हसन तेजी से गार से बाहर भाग कर जाड़ियों में छुप गया जब चुड़ेल हसन को तलाश कर रही थी तो इसका पाउं रसी में उलच गया हसन ने फौरण कुछ जाड़ियां चुड़ेल पर भेक कर आप लगा दी चुड़ेल वही चल कर मर गए और इसका जाड़ू तूट गया हसन ने सीरियस को कैश से अजाद करा दिया फिर हसन सीरियस पर बैठा और वो गाउं की तरफ रवाना हो गए